कि गुड मॉर्णिंग स्टुनेंट्स जैसा कि आप देख रहेगे आश्चे एजिक्शन हों की ओन्नाइन क्लास में सभी छात्रों का स्वागत है प्यारे अच्चों आज उन प्रिश्चनाम निपंद्रा जिसका नाम है प्राइट्था कि इस प्रैक्टा के बारे मंधन करेंगे अखरी प्रैक्टा खुति क्या है यह कोई नहीं चीज़ी नहीं है खश्राइट के आप लोगों ने प्रैक्टा के बारे में थोड़ा सद्र किया दो रखा कि सम्वान की जा सकती है इस जीरों से और एक बने स्थित होती है यानि अदिकतम मान क्या होता है kya नींतम क्या हो सकता है जीरों जीरों यानि प्रत्तेक सवाल सब्सक्राइब वो जीरो और एक के बीच में ही आएगा ज़िए किसी काणवर साथ आपका आपका अज़ब पिर गड़ा है तो सबसे बहुत करते हैं प्रयक्ता होती क्या है संभावना आप नोगों ने कि देखा होगा सुना होगा कि हम कहते हैं कि आज लख्षा होगी आज भारत मैच जीतेगा यानि हम संभावन व्यक्त करते हैं और अचानक हमने का आज वर्षा होगी इसका लख्ता हुआ कि हमारी प्रयक्ता है जो हमने संभावन व्यक्ति वह सो प्रसेंट सत्य होगी ठीक है जैसे हमने का आज भारत जीतेगा भारत नहीं जीता संभावन हमारी सो प्रसेंट गलत हो गई कहने का रखा हुआ कि दो में से एक काम होता है कि यह तो गटना गड़ेत होती है या उसकी गटना गड़ेते नहीं होती पर तो कई वार ऐसा होता है 50-50 जैसे माली जी किसी कव्षा के अंदर 20 बच्चों का टेस्ट नहीं आ गया है जिसके अंदर से 10 बच्चे 10 चाक्त्र परिक्षा में पास होगे 10 फेल होगे तो यहां पर पास होने की प्राइक्टा कितनी हुई 10 बटे 20 एक बटे 2 यहां पर सम्मावना कितनी हुई 50-60 यही प्राइक्टा होती है अर्था प्राइक्टा का अर्थ होता है गटना के गटित परिनाव प्राइक्टे गटना के कुलपरिनाव यह हमारे प्राइत की एक छोटी सी बात होती है। कि कि इतने पार इतना घटित उसकी जन्द एक कुल कि इतने हुए जैसे हमारे पास कुल कितने देख 20 जाता है पास कितने हुए 10 दस रटें कितना भीष सपोस करते यह 15 बच्छे पास दोते यहां कितना उता 15 कि हमेश्या जहां करने लिए बात होगी हरकी संख्या अंसके अधिक या अंसके बराबर हो सकती है कभी भी अंसे कम नहीं होगी कि मत्यों कियों आजिर्ण डेयुद और यह श। ऐसी कम हो सकती है जीरों से कम्युद ब्रैंटा देडिक इसका उविखको इस परकार के अभी-पार के वारे में प्रीक करेंगे प्रैंटा के बारे में का इसे आपको बतादू देखिए प्रसंद नमबर एक प्रसंद नमबर एक कहता है एक क्रिकेट मैच में एक महिला बल्लेबास दुआरा कुल 30 गेंद खेली गई जिसमें 6 गेंदे पर उसने चोके मारे तो चोका ने मारे जाने की प्राइटा यहां देखना को और करके क्या दे रखा है चोके मारे जाने वाली गेंद और क्या ग्याद करना ने मारे जाने की प्राइटा कि कितनी बोलो पर चोका नहीं लगा यह देखना है हमें तो कितना हुआ तीस कुल खेली गी ती 6 यानी 24 चोका ने मारे जाने वाली की प्राइटा बराबर चोका ने मारे जाने वाली गेंदों की संख्या बटे कुल खेली गई गेंदों की संख्या बस अब देखिए 24 बटे 30 काट दिया किस से गटा 6 से 6 चोका 24 56 30 क्या अंसर आ गया 4 बटे 5 यही हमारा अंसर है दुबार देखिए एक महिला क्रिकेट टीम में एक जो महिला बल्लेवाज थी उसने 30 कुल गेंद खेली जिसमें से 6 गेंदे प्रुष्णे चोके मारे चोका नय मारे जाने की प्राइकता तो सचसे पहले चोका नय मारे जाने वाले गेंदों की संख्या निकालेंगे कुल कितनी खेली 30 चोका कितने पर मारे 6 पर कितनी रहगी 6 24 चोकार ने मारे जाने की प्रैक्ता चोकार ने मारे जाने वाले गेंद की संख्या बटे कुल खेली की गेंदों की संख्या 24 बटे 30 बराबर कितना चार बटे 5 यह हमारा पहला सवाल इस प्रकार से प्रैक्ता का हो चुका इसे आप अच्छी तरह देखें इसे हम चाहें तो इसका दूसरा तरीका ओर है उस तरीके से भी हम इस सवाल को कर सकते हैं यह निए इसका first method था अब हम इसका 2nd method पढ़ते हैं देखिए इसका 2nd method में क्या होता है हमारा सवाल यही है क्या है? चोकार नय मारे जाने की प्राइक्ता ठीक है, हम पहले ग्याद करते हैं शोका शोका मारे जाने की प्रैक्ता तो देखिए, क्या हो सकता है शोका मारे जाने वाली गैंदों की संख्या बटे खेली गैंदों की कुल संख्या कितनी हो गई 6 बटे 30 बराबर 1 बटे 5 यह चोका मारे जाने की प्रैक्ता थी हमें ग्याद करनी है चोका ने मारे जाने वाली चोका ने मारे जाने वाली की प्रैक्ता मैंने आपको भी बता था कुल प्रैक्ता एक होती है तो क्या करना है एक मेंसे इसको गठा दीजिएगा एक माइनस एक बटे पांच इनका लेसे पे ले लिजिए पांच पांच माइनस एक बुले तो चार बटे पांच यही इसका आंसर है पांच